लिविंग और नॉन लिविंग के बारे में पढ़ना शुरू किया तो हमने क्या देखा कि हमारे असपास जितनी भी चीजें हैं उनको हम दो हिस्से में बाढ़ सकते हैं all things can be divided in two groups living and non-living living का मतलब क्या हो गया सजीव और non-living निरजीव जिनमें जीवन नहीं होता है और फिर हम दोगोंने पैचाना भी था कौन से čीजें living है और कौन से चीजें non-living है हम ऐसा करते हैं कि living और non-living के बारे में थौड़ा और बेहतर जानते हैं ठीक है थाँए Plants, Animals and Human Beings are Living Things. पौधे, जानवर और इनसान जो हैं वो सजीव हैं, सजीव चीज़ें हैं, ठीक है? Living मतलब सजीव जीन में जीवन हो. Living Things are different from non-living things in many ways. Living Things, Living Things, सजीव चीज़ें. Are different, different मतलब अलग हैं, किस से? From non-living things, निर्जीव चीज़ों से, in many ways, कई तरीकों से. Let us see how, आँँ देखते हैं कैसे अलग हैं वो, ओके? We'll see, Living Things Grow, सजीव चीज़ें जो हैं वो बड़ी होती हैं, जैसे देखो, अब अभी छोटे बच्चे थे आप, छोटे बच्चे से आप फिर एक बड़ा बच्चा बन गए, छोटी बच्ची वो बड़ी गर्ल बन गई, और गर्ल से फिर क्या बन गई? एक और बड़ी जो है, वोमन बन गई वो, राइट? बड़ी हो गई न वो, उसी तरीके से देखो, प्लांट्स में भी एक सीड होता है, सीड से जो है बेबी प्लांट निकला, और बेबी प्लांट जो है फिर प्रोपर प्लांट बन गया, और फिर वो प्लांट जो है वो औ इतना बड़ा, दूसरी बात, living things need food and water, living things जो है, इनको food और water की जवरत होती है, जैसे आप भी खाना खाते हैं ना, जंगल में शेर भी खाना खाता है, शिकार करके, और जिबरा भी पानी पीता है, है ना, तो जितने भी living things हैं, उनको किस चीज की जवरत होती है, what do they need? living things need food and water, need मतलब ज़रूरत, तो living things को ज़रूरत होती है, खाना और पानी की, इसके अलावा, living things move, living things जो है, वो move भी कर सकती है, एक जगा से दूसरे जगा, of course, plants नहीं करते हैं, लेकिन plants बड़े तो होते हैं, चलो, living things move from one place to another, living things जो है, वो एक जगा से दूसरी जगा, move करते हैं, चलते हैं, आप भी चलते हो ने, डेली खेलते वक्त, कितना दोर लेते हो आप, है ना, उजी तरीके से चाइगर, या लेपर्ट, या कैट जो है, वो भी लंबी जंप मारता है, राइट, बर्ड्स जो है, वो आसमान में उड़ते हैं, सब मूब करते हैं, डाइट, only human beings and animals can move, सिर्फ इंसान और जानवर बगएरा जो है, बर्ड्स बगएरा, सब मूब कर सकते हैं, can move, मतलब मूब कर सकते हैं, plants cannot move, plant जो है, वो मूब नहीं कर सकते हैं, लगि एक ची ध्यान लेको, plant बले ना, मूब करें, उसकी ज इसके अलावा, living things, breathe, जो living things है, वो सांस लेती हैं, breathe मतलब सांस लेना, ठीक है, तो living things जो है, वो सांस लेती हैं, आप भी सांस लेते हो ना, fish भी सांस लेती है, पानी के नीचे, plants भी सांस लेते हैं, ठीक है, इसके अलावा, living things, feel, living things जो है यह महसूस करती है चीज़ों को आप खुश होते हो, sad होते हो, इसके लाव आपको ठंडी लगती है, गर्मी लगती है, या फिर इस plant को देखो, छुई-मुई का पौदा है यह, जैसे ही टच करोगे, सिकुर जाती है पत्तिया, actually एक विज्यानिक ने बताया था कि plants को भी दर्द होता है, अगर आप इनको चोट पहुचाओ के तो, इस तरह से living things, feel, जो सजीब चीज़े हैं, वो महसूस करती है, feel मतलब महसूस करना, and living things, reproduce, living things जो हैं, वो अपने जैसे बच्चे भी पैदा करते हैं, देखो, share के बच्चे आदमी का बच्चे, birds के बच्चे, सब करते हैं न, दूसी तरह, non living things cannot grow, move, feel, breathe and reproduce, अब अगर आपके घर पर मान लो कि एक चेर रखा हुआ है, तक क्या वो चेर खड़े खड़े जो है, अपके घर इतना बड़ा हो गया, क्या अदसल में, या चेर अपने मन से आपके पास आ आपकेश, इवे जाता है, क्या, चेर को अगर आप चिकोटी भी करतोंगे, चेर चिलाएगा, न, अभी बस कर, आपकेश शांस नहीं लिता, ब्रीद करते, और आपका चेर खुद बखुद दो चेर बन गया, क्या, या चार चेर बन गया, नही न, तो वो reproduce भी नहीं करता,र तो living things, non-living things, जो निरजीव चीज़े हैं, cannot, मतलब नहीं कर सकती हैं, क्या सब, grow नहीं कर सकती, move नहीं कर सकती, feel नहीं कर सकती, breathe नहीं कर सकती, और reproduce नहीं कर सकती, उनको खाना पानी की भी जवरत नहीं है, अब से class में देखो, desk, chair, fan and blackboard, well, they are some of the non-living things, right, अब से class में, desk, chair, fan या blackboard इस दब क्या है, non-living things है, right, चलो, फिर अब फटा-फट क्या करें, सा question answer पूड़ा कर लें क्या, let us do that, तो तक हम अगले लिसन में, फिर food पर move करेंगे, तो a desk needs food and water to live, okay, chair को food and water नहीं चाहिए, car को भी food and water नहीं चाहिए, किसको चाहिए, fish को, a desk cannot feel and reproduce, okay, कौन, plant तो भी feel कर सकता है, reproduce कर सकता है, cat को भी गुसा मत दिला ना, नो चलेगी वो, है न, तो desk जो है, वो feel नहीं कर सकता, reproduce नहीं कर सकता, अब चलेए, इसमें हम odd one को side करते है, car, rabbit, book, अब यहाँ पर देखो, car भी non-living है, book भी non-living है, बिच में rabbit बचरा अकेला है न, जो living है, यह odd हो गया, वैसे ही, lion, hen and balloon, तो यहाँ पर lion और hen जो है, यह living है, तो odd कौन सा हो गय यह non-living वाला balloon, अब इन sentences को पूरा करे, living things need, living things need food and water, water को लिख दो यहाँ पर, plants cannot dash, but are living things, plants cannot move, but are living things, plant जो है, वो, आपके बगीजे सा आपके घर पर नहीं आ जाएगा, आपको आम देने के लिए, लेकिन फिर प्लांट क्या है, living thing है, dash things cannot grow, okay, non-living things cannot grow, dash things feel, of course, living things, living टाल दोगे, living things feel, अब एक काम करो, यहाँ पर इनका answer देना है, name any two things that can grow, okay, plant, cat, name any two non-living things, okay, book, pencil, done, चलो, अब एक छोटा सा यह value corner वाला काम भी पूरा ही कर लेते हैं, Rahul sees his friend Sunny throwing stones at a bird's nest on a tree, he stops him from doing that, why? Rahul जो है, वो अपने friend Sunny को देखता है, bird के घोसले पर पत्थर फेकते हुए, और वो उसको ऐसा करने से रोख देता है, क्यों करता है वो ऐसा? Well, वजा यह है, because birds are living and can feel, क्योंकि birds जो है, वो सजीव हैं और वो महसूस कर सकती हैं, right? So, well, we are done with this chapter and in the next class we will learn about food, यह भी interesting होने वाला है, until then, bye-bye.